हलो स्टूडेंट्स गुड मॉर्निंग मैं आपकी इंग्लिश लिट्रेचर की टीचर हूँ मेरा नाम वेशाली है ठीक है वेटा तो सबसे पहले आज आपकी फर्स्ट क्लास है नए सेशन की 2020-21 में जो आपकी 2021 का जो आपका सेशन है उसमें आपकी जो फर्स्ट क्लास लगने जा रही है तो स्लेपस शुरू करने से पहले मैं आपको इंग्लिश लिट्रेचर का स्लेपस बताना चाहती हूँ मैं आपको पता हो ना चाहिए कि आपका पेपर किस तरह से आएगा आपके स्लेपस में क्या-क्या है आपको कितनी books लगी हुई है और आपको कौन-कौन से chapter और उन चैप्टर में से लॉंग कोशन, शॉर्ट कोशन, गरामर है जो और राइटिंग पोशन है जो वो सारा कैसे आएगा ठीक है बिटा तो आज हम क्लास में सबसे पहले स्लेबस इंट्रोड्यूस करवाऊंगे मैं आपको आप चाहते हो तो इस लेबस को आप नोट भी कर स सकते हो अपनी कॉपी पे या फिर आप इसको अच्छे से समझ लोगे और अपनी आप देख लोगे कि आपको कौन-कौन से किस किस चैप्टर में से कौन-कौन सा कुशन आ सकते हैं लॉंग कोशन और शॉर्ट कुशन ठीक है बिटा तो आपका क्लास 11 है इंग्लिश लिट्र का पेपर है थीरी का जो है वो 80 मार्क्स का आएगा आपको 20 मार्क्स की आपकी असेस्मेंट लगेगी जो आपकी टेस्ट के बेस्पे होगी और आपकी पंचुयलिटी के बेस्पे होगी कि आप रोज लेक्चर अटेंड कर रहे हो या नहीं आप रोज मेरे को टेस्ट दे र गंटे का होगा ठीक है टोटल मार्क्ष जो हो जाएंगे वह तेन हो आफंडड हो जाएंगी assessment based वागर नście गार्चकों का होगा तेस्ट के पे नाइन माक्ष होंगे आपको assessment assessment assignment मिलेगी या फिर project मिलेगा जो कि नाइन माक्ष का होगा बुक बैंक है जो वो जो है टू मार्क्स की होगे तो असेस्मेंट है जो वो 20 मार्क्स की होगी और जो बाकी हमारे स्लेबस में से आपको पेपर आएगा जो आपने एक्जाम में करना होगा वो 80 मार्क्स का है तो सबसे पहले हम देखते हैं पार्ट ए पार्ट ए में क्या है प compulsory मतलब जरूरी है, यह आप छोड़ी नहीं सकते, यह 10 marks के आएंगे आपको, ठीक है, objective types मतलब आपको objective दिये होंगे, जैसे question दे दिया, उसमें आपको options दे दी, और आपने उसको choose करना है कि आपने कौनसी option आपकी question के लिए सही है, ठीक है, तो it is, it will consist of 10 objective type questions carried on one each marks, आपको 10 questions आएंगे, MCQs जानते हो, MCQs होते हैं आपको question दिया होते हैं और साथ में 4 options दे दी जाती है, उन 4 options में से आपको देखना है कि कौनसी option सही है, उस पे आपने take करना है, तो वो कितने आएंगे, 10 आएंगे, हार एक question एक marks का होगा, ठीक है, objective type questions may include questions with one word to one sentence answer and filling the blanks, true, false, multiple choice questions, औ और ये जो 10 questions objective type, ये कौन-कौन से आ सकते हैं, या तो आपको दिया होगा उन्होंने questions with one word to one sentence, एक word का question दिया होगा, एक sentence का आपने answer लिखना है उसका, ठीक है, या फिर आपको filling the blanks दी होगे, या फिर true, false भी आ सकते हैं, या फिर multiple choice questions भी आ सकते हैं, किस-किस में से आएंग कि जो आपकी first book है English reader, book 5 उसमें 5 marks काएगा, selection from English verses उसमें 2 marks काएगा, book of essays and stories है जो उसमें से 3 marks काएगे, ये तीनों books आपको लगी होई हैं, जो कि मैं आगे जाके आपको introduce करूंगी आज, कि आपको कौन-कौन से book लगी होई हैं, और उसमें कौन-कौन से chapters हैं, ठीक है बेटा तो ये 3 books हैं, जिसमें से आपको ये 10 objective type questions आएंगे, इसमें true-false, feeling the blanks, multiple choice questions, कुछ भी हो सकता है, जो कि एक marks का होगा, और 10 के 10 लाजमी होगे, इसमें आपको choice नहीं होगी, ओके बेटा, समझ में आगया A section, next है हमारा B section, B section है English reader book 5, जो आपकी first book है, English reader की वो है, उसमें text for detailed studies, आपको text है, जो वो detail में पढ़ने होगे, ठीक है, detail में आपको story पढ़नी होगी, उसमें क्या होगा, आपको first है, जो वो comprehension आएगा of a passage, मतलब एक paragraph दिया होगा, उस paragraph में से आपको questions, matchings वगेरा होगी, जैसे कि आगे explain किया गया है, कि comprehension is to be tested with the help of following techniques, comprehension मतलब एक paragraph है, उसमें क्या क्या होगा, who spoke, कौन बोल रहा है, wrote these words to whom, ये word किसने किसको लिखे है, about whom, किसके बारे में लिखे है, name of the chapter, किस chapter में से ये paragraph आया है, और the author, और उस chapter के author का नाम बताना है, मतलब कि आपको जो English reader book है, उसके जो chapters है, उनकी नाम और उनके writers के नाम अच्छे से याद करने है ताकि आपका जो ये एक question बनेगा ना, उसके आपको marks कटना हो जाए, ठीके बेटा, और उसी paragraph में से आएगा short answer type questions, questions दिये होंगे, आपने paragraph में से answers ढूनने है, matching exercise दीख जाएगी, filling the blanks दीजाएगी, और meanings of difficult words in simple English, आपको meaning बताने है, simple English में difficult words के साथ, ये जो है, ये जो paragraph है ना, comprehension, ये किस में से आएगा, English reader book में से आएगा, जो आपको इसमें chapter दिये हैं, उन्ही chapter में से आएगा, बाहर से कहीं नहीं आएगा, ठीक है, इसलिए आपको chapter अच्छे से पढ़ने है, ताकि आपका comprehension सही हो जाए, ये जो comprehension है, वो 10 marks का है, ओके बेटा, next हमारा question है, an essay type question about 125 words on character sketch, theme, etc. with eternal choice, मतलब इस book में से आपको एक essay type question लिखना होगा, जो की 4 marks का होगा, ये आपको character sketch भी दिया जा सकता है, और theme भी दिया जा सकता है, इसमें choice होगी, आपको दो question में लेंगे, आपने उन में से एक question करना है, ठीक है, तो ये आपकी first book है, English reader book number 5, इसमें से आपक एक आपको long question आएगा, ठीक है बेटा, B section clear हो गया, next हमारा C section, C section में हमारी next book है, selections from English words, ये बुक का नाम है, ठीक है, इसमें से क्या होगा, explanation with reference to the context, मतलब इसमें आपको poems दी जाएंगी बुक में, बुक में poem है, हमने poem पढ़नी है, आपको 2 sentences दी जाएंगे, आपने उसमें स एक स्टेंजा करना है, ठीक है जी, वो 7 marks का, next है उस poem का central idea आएगा, 3 marks का, total आपके 7 marks की बुक में से 7 marks का जो कुश आपको paper आएगा, ये बुक है, इसमें poems है, ठीक है बेटा, इसमें poems है, poems करनी है, आपको poems में explanation with reference, जैसे हम पंजाबी में नहीं करते हैं, हिंदी में करते ह स्कूल में, पर संक साथ व्याख्या करो, वो English में है, reference है, to context, ठीक है, आपको एक paragraph दिया जाएगा English में से, वो English का paragraph आपने करना है, और उसमें उसको आपने explain करना है, और ये बताना है कि ये कौन सी poem से लिया गया है, और इसके writer का नाम क्या है, और इस poem में क्या कहा गया है ठीक है, और ये चार marks का है, आपको दो sentences दिये जाएंगे, आपने सिरफ एक करना है, सिरफ एक करना है, चार नमबर का, central idea आएगा poem का, वो तीन marks का आएगा, ठीक है बटा, C section clear हो गया आपको, next है हमारा D section, D section में क्या है, बुक के है, आपको a book of essays and stories है, इसमें essays and stories दिये 6 questions दिये होंगे, आपने सिरफ उसमें से 4 questions करने है, जो कि 12 नमबर के होंगे, मतलब हर एक question है, जो वो 3 marks का होगा, 12 नमबर के short questions आएगे, आपको a book of essays and stories में से, उसके बाद एक बड़ा question आएगा, जो कि 24 होगी, उसमें आपको character sketch or theme दिया जा सकता है, वो 6 नमबर का आएगा ठीक है बेटा, 3rd book है जो आपकी है, बुक of essays and stories, इसमें से short question और long question आएगे, इसमें से total 18 marks का paper है, जो वो आएगा, ठीक है जी, clear हो गया next बेटा, E section, E section है composition and grammar आएगी आपको, grammar में हमें क्या होगा, आपको composition में पहले letter और application, letter और application में क्या difference होता है, application होती है, जो हम school में लिखते है, ठीक है, किसी से permission लेने के लिखते है, letter क्या होता है, और formal और informal दोनों तरह का होता है principle को हमने application लिखनी है, ठीक है, principle से हमने छुटी लेनी है, principle से हमने अपने fees माफ करवानी है, किसी भी चीज़ के लिए हम application लिखते हैं, ठीक है लेटर होते हैं वो informal होते हैं और formal होते हैं ठीक है तो informal जो हम अपने parents को लिखते हैं जो हम अपने भाई बेहन को लिखते हैं हमारे relatives को लिखते हैं वो तो informal हो जाता है जो हम अपने authority को लिखते हैं authority मतलब हम अपने टीचर को लिख रहे हैं हम अपने प्रिंसिपल को लिख रहे हैं अगर हम जॉब कर रहे हैं तो वहां हम अपने बॉस को लिख रहे हैं ठीक है अपने से उपरले लेवल के बंदे से जब हमने बात करनी होती है तो उसको फॉर्मल लेटर में करनी है ठीक है यह यह आएगी आपको application और letter five marks की, उसके बाद आता हमारा essay, आपको तीन essay दिये होंगे, उसमें सिर्फ आपने एक essay करना है, ठीक है, वो होगा five marks का, उसके बाद हमारी एक grammar आजाएगी, grammar में हमने क्या करना है, voice, narrations, voice दो आएंगे, narrations दो आएंगे, उसके बाद word, use of word, आपको एक word दिया जाएगा, आपने उसको noun, verb और adjective या फिर adverb में उसको sentence बनाना है, only one word, एक word का, वो क्या आएगा, एक number का आएगा, उसके बाद combining two sentences with appropriate linkers, आपको combine करने दो sentence with appropriate link के साथ, एक marks का आएगा, filling in the blanks with suitable preposition or determinals, preposition or determinals आएगे आपको, आपने prepositions के कौन कौन से होती है, of, of, articles भी इसमें आजाएंगे, a, and, the, सारे articles होंगे, ठीक है, before, after, ये सारे क्या होते हैं, prepositions होते हैं, much, more, such, ये सारे determinals होते हैं, और prepositions होते हैं, उसके बाद various concepts आएगे, वो दो number के आएगे, ये हम grammar की book में से करेंगे, कि आपको grammar है, वो कौन कौन से आएगी, तो grammar, आपको 26 marks की आनी है, grammar, आपको letter है, application पाँच नमबर के आएगे, essay है, वो पाँच नमबर का आएगा, voice दो number की, narrations दो number के, आपको एक word दिया जाएगा, आपने उसको noun, verb, adjective और adverb में use करना है, ठीक है, वो एक number का आएगा, combine, आपको दो sentence को combine करना है, भी the appropriate linkers के साथ, वो एक number का आएगा, prepositions और determinals एक number के आएगे, various concepts हैं, जो वो two marks के आएगे, ठीक है बटा, तो हम इसमे important important चीज़े क करेंगे, हम सारा नहीं करेंगे, जो जो लगता है कि यह important नहीं है, exam में नहीं आएगा, वो हम नहीं करेंगे, ठीक है, तो आपको दियान रखना है, हम grammar अच्छे से करेंगे, letters और essay है, जो वो important, important करेंगे, ठीक है जी, इपार्ट समझ में आगया बेटा, 26 marks का आएगा, आएगे, two number के, आपको transfer करने है sentences को, और translation आएगी, आपको English में दिया होगा, आपने उसको अपनी पंजाबी language में translate करना होगा, running paragraph of passes दिया जाएगा, four marks only, उसमें सिर्फ चार marks होंगे, चार sentence होंगे, जो पांच नमबर के आएगे, ठीक है, तो यह आपका e part हो गया, e part में, letter, essay, voice, narration, word दिया जाएगा, combination दिया जाएगा, preposition, determinals होंगे, various concepts होंगे, और transformation of sentence होगा, और translation होगी, यह जो हैं आपको 26 marks के आएगे, उसके बाद आपको good handwriting, good handwriting special mention की गई है, देखो आपके syllabus में, उसके 5 नमबर आपको मुफ्त में मिल रहे हैं, तो जिस जिस की writing अभी भी थोड़ी बहुत खराब है, बेटा उसको सुधार लो, ठीक है, धीरी धीरे आपके सुधार जाएगी, तो 5 नमबर देखो, मुफ्त के हैं, जो आपके syllabus में mention है, good handwriting, good handwriting के 5 नमबर extra दिये हैं, उन्होंने, तो इन 5 नमबर को हमने लेना ही लेना है, बिना पड़े, बिना याद के आपको 5 नमबर मिल रहे हैं, ठीक है, तो आपको good handwriting के 5 नमबर है, तो ये आपको लेनी ही लेनी है, ठीक है बेटा, ये तो था हमारा syllabus, ठीक है, आपको A section करवाया मैंने, B section करवाया, C करवा दिया, D करवा दिया, E करवा दिया, आपको ये 5 section पता लग गए, ये 3 section तो बुक में से आएंगे, आपकी 3 books लगी हुई है, ये section grammar का है, ठीक है बिटा, और ये जो section है, हमारा इसमें क्या था, हमारा comprehension वगेरा थे, और जो हमने इस section में पढ़ा था, वो था, ठीक है, अब आपका syllabus देखो, आपको first book लगी है, English reader इसमें से ए ऐसे type question था, ठीक है, और एक paragraph था, 10 marks का, ठीक है, तो इसमें आपको 11 chapters है, The Young Akbar, The Story of Sir Rama's Exile, Discovery of Penislin, Story of Michael, Guru Gobind Singh, Soheb and Drustam First, Soheb and Drustam Second, Modern Miracle, Abu Hassan and His Wife, A spark neglected burns the house part 1 and house part 2, तो ये 11 chapters है, इन में से आपको eternal choice में से एक essay type question आएगा, long question आएगा, और इन में से एक आपको paragraph आएगा, ठीक है बेटा, ये book आपने देख के लेनी है, कि ये book में ये 11 chapter आपके match करते हो, इसलिए मैं आपको slips provide कर रही हूं, कि कई बार होता है, कि हमें book में व तो ये chapter आपकी इस book में होने जाएगे, English leader grammar, English leader book 5, ठीक है बेटा, next हमारी second book है, हमारी selections from English verse, इसमें क्या है आपको, जो है questions आएगे, इसमें हमारे 13 chapters है, इसमें से आपको एक explanation करने का paragraph आएगा, ठीक है, और साथ में central idea आएगा, central idea, ठीक है, ये दो questions आएगे, तो हमारी 13 poems है, अब इसमें important important जो poems है, वो बहुत ही जादा important है, वो मैं आपको बता देती हूँ एक बार, करेंगे हम सभी, पर हमें important है, जो उन पर जादा ध्यान देना है, ठीक है, तो going, ये जो है, my native land important है, the patriot important है, the brook important है, allegory on the death of mad dog important है, we are seven important है, the charges of the light bridge है, जो ये important है, ठीक है, तो ये आपको ध्यान से करने है, next हमारी book है, जो third book है, आपको जिसमें से short question और long questions आएंगे, वो है book of essay and stories, इसमें आपको 14 chapters दिये है, ये हमें ध्यान से करना होगा, क्योंकि इसमें से हमें short questions आने है, और साथ में long question भी एक आएगा, ठीक है, तो इसलिए हमें ये ध्यान से पढ़ने होंगे, तो ये आपकी तीनो books हैं, जो वो होगी, complete ये तिनो books के, पहले books में हमारे 11 chapter थे, third book में 13 poems है, second book में 13 poems है, third book है, जो उसमें 14 जो हमें chapters दिये गए हैं, और 15 chapter है, जो the last leaf है, तो third book में हमारे 15 chapters है, next है हमारा applied grammar, grammar में हमें 26 marks की हमें grammar आनी है, जो ये पार्ट में है, the sentence and its form, the sentence and its kind, clause and its kind, noun phrase है, noun, pronoun, determinals, adjective, verb phrase, the main verb, transitive and intransitive, linking verbs है, tenses है, prepositions है, adverbs है, conditional sentences है, adjective close है, voices है, narrations है, vocabulary expressions है, ये हमें आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा लग रहा होगा, कि मैं हम इतना ज़्यादा syllables है, पर इनमें कुछ नहीं है अंदर, इनमें सिरफ इनके ना, हमें numbering दे रखी है, कि इतने ज़्यादा करने है, आपको इतने ज़्यादा नहीं करने है, हमें सिरफ क्या करने है, हमें सिरफ voice करने है, हमें सिरफ narrations करने है, ठीक है, सिरफ हम क्या करेंगे, voice करेंगे, narrations करेंगे, prepositions, determinals, tenses, ठीक है, determinals, trances हो जाएंगे तो इन में ही आपका ये सारा जो syllabus है वो cover हो जाएगा तो आपको जादा करने की ज़रूरत नहीं है मैं आपको main main करवाऊंगी जिससे आपके बहुत अच्छे marks आएंगे पर writing का ध्यान आपने खुदने रखना है ठीक है बेटा तो आगे compositions है composition में हमें translation थी ठीक है letters है applications है और essays है ये भी हम important important करेंगे सारे नहीं करेंगे ठीक है जी तो ये आपका paragraph जो translation दियोगी ये तो आपके कामका नहीं है ठीक है और books हैं जो prescribed और published की गई है वो Punjab School Education Board की है आपको ये चारो books लगी हुई है ठीक है first तीन books है बताई मैंने आपको ये grammar की book लगाई दी है ठीक है all the lessons of books are included in the syllabus no part has been deleted कोई भी part आप delete नहीं कर सकते हो जो भी part है वो सारा syllabus में इंतिलूड किया गया आपकी book का ठीक है बेटा तो ये आपका syllabus है वीडियो से आपको syllabus शुरू करवाऊंगी ठीक है आप इस syllabus को धियान से पढ़ लो समझ लो ठीक है कैसे exam आएगा आपका first जो part है उसमें आपको a, b, c, d, e 5 पार्ट दे रखे हैं जिसमें आपको pattern बताया गया है कि आपको paper कैसे आएगा और उसके बाद आपको बताया गया है कि 3, 4 जो आपको books लगी हुई है पहली 3 books आपकी chapters की है fourth है जो grammar की है ठीक है तो आप एक guide ले लो बेटा तो हम उसमें से आपको मैं syllabus शुरू करवा देती हूँ ठीक है आज हमारी वीडियो में मैंने आपको syllabus इंट्रोड्यूस करवाया syllabus शुरू करने से पहले आपको अपनी syllabus है उसका पता होना चाहिए कि आपको paper कैसे आएगा ठीक है जी उमीद है आपको समझ में आ गया होगा बेटा अगर फिर भी आपको कोई problem लगती है तो आप मेरे को personally message करके पूछ सकते हो कि आपको यहाँ पर दिक्कत आ रही है तो मैं आपको clear कर दूँगी ठीक है जी तो next video में हम अपना chapter शुरू करेंगे सब के पास books होनी चाहिए कोई भी ऐसा बटा ना हो बच्चा जिसके पास book नहीं होगी तो जिसके बस book नहीं होगी उसको समझ में नहीं आएगा तो मैंने हर chapter को पढ़ाने के बाद समझाने के बाद उसका test लेना है साथ में ठीक है जी जो बचा test देता रहेगा जो बचा वीडियो देखता रहेगा समझता रहेगा उसके 20 marks मेरी हाथ में है तो आपको देखना है कि आपको 20 में से 20 लगवाने है या 20 में से सरफ 5 लगवाने है और plus writing writing के 5 marks है देख लो आपको कितने लेने है 5 के 5 मुफ्त में लेने है या नहीं लेने है वो आपपे depend करता है तीक है जी अगर मेरी according चलोगे बेटा आपके पास सभी के पास books होनी चाहिए जहां पर कोई problem लगती होगी आप मेरे से message करके बोल सकते हो कि मैं हमें यहां से समझ में नहीं आया मैं आपको फिर से बता दू ठीक है बेटा ओके बेटा books ले लो आज के आज कर फिर मैं आपको चप्टर शुरू करवाऊंगी पर किसी ने कोई यह नहीं कहना कि हमारे पास मैंडम book नहीं है book ले लो अपनी ओके बेटा have a nice day